क्यों इस लाइफ में इतना दुख मिल रहा था? past life regression के बाद इन्हें समझ आया। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. Past life regression series में दोस्तों ये एक और मेरा वीडियो है और जिनकी स्टोरी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये राजस्थान से हैं, वर्किंग वुमेन हैं, गवर्नमेंट जॉब में हैं और शादीशुदा हैं। दो ढाई साल पहले इनकी अवेकनिंग जर्नी जो है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई और उसके बाद कई सारे स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस इन्हें हो रहे थे। लेकिन आफ्टर अवेकनिंग इनकी मानसिक पीड़ा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई, इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होने लगे, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फील हो रही थी और दो जगह, दो तरफ से ये बहुत परेशान थी। एक तो अपने घर में जो इनके पार्टनर हैं या घर के जो बाकी सदस्य हैं, उनके साथ जो है इनके विचारों का बड़ा मतभेद या एक तालमेल सा नहीं बैठ पा रहा था, एक सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा था परिवार वालों के साथ भी और स्पेशली पार्टनर के साथ भी। तो वहाँ से ये बड़ा परेशान थी अपनी पर्सनल लाइफ में। और दूसरा जो है, जहाँ जो इनका वर्क प्लेस था वहाँ से सबसे ज़्यादा ये परेशान थी, क्योंकि जो इनकी जॉब, गवर्नमेंट जॉब जो ये करती हैं, वहाँ पे इन्होंने ये कहा मुझसे कि मैं जहाँ काम करती हूँ वहाँ पे मुझे बहुत अपमानित किया जाता है, बहुत मेरा मजाक उड़ाया जाता है, मुझ पे हंसा जाता है, मेरे लिए कई लोग जो है बातें करते रहते हैं और मुझे बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है अपने वर्क प्लेस पे, मुझे बहुत ख़राब लगता है, मुझे बहुत दुख होता है, मुझे बहुत रोना आता है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मुझे किस तरीके से मेरे साथ बिहेव किया जा रहा है, मुझे क्यों इतना दुख दिया जा रहा है। इतना परेशान हो गई है अपने उस वर्क एनवायरनमेंट से, उस जगह से, कि इन्होंने अपनी पोस्टिंग कहीं और करा ली और एक साल तक ये कहीं और अपने परिवार से दूर किसी और जगह पर अकेली रही। लेकिन जिस जगह पे ये गई, अपनी दूसरी जगह इन्होंने जो ट्रांसफ़र कराया, वहाँ पे भी लगभग सेम ही चीज़ें हो रही थी। वहाँ भी इन्हें ह्यूमिलेट किया जा रहा था, अपमानित किया जा रहा था। वहाँ भी ये बहुत परेशान रही और रीज़न यही था कि जो उनके ऑफिस के लोग थे या ऊपर से नीचे तक के जो भी लोग थे, उनके जो व्यवहार थे वो कुछ इस तरीके के थे इनके साथ कि ये बहुत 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 ज़्यादा नेगेटिव फील कर रही थी और बहुत दुखी थी, परेशान थी। बहुत रोते रोते कई बार इन्होंने जब कभी काउंसलिंग सेशन में बात करी तो बड़ा रो रो के कि मैम मैं परेशान हो चुकी हूँ, मैं दोनों जगह से परेशान हो चुकी हूँ, मैंने किया क्या है, मैंने ऐसे क्या किया है जो मुझे मेरे वर्क प्लेस पे भी ऐसा ऐसा सब रिसीव करना पड़ रहा है, लोगों का ऐसा बुरा व्यवहार है मेरे प्रति, कोई मुझे नीचा दिखा रहा है, कोई हंस रहा है, कोई बेइज्जती कर रहा है, यही सब चल रहा है और मैं इतनी परेशान और परेशान होके घर भी जा रही हूँ तो घर में भी जो है वो तालमेल नहीं बैठ पा रहा है हस्बैंड के साथ और वहाँ से भी जो है मानसिक पीड़ा। तो इन सब दुखों के बीच में जो है ना, थोड़ा इन्हें ये तो समझ आ गया था कि कुछ ना कुछ हैवी कर्मा है जो अटैक कर रहे हैं। और जो भी इन्हें समझ आ रहा था पॉजिटिव चीज़ें स्पिरिचुअल जर्नी में जो करनी चाहिए, अपनी तरफ़ से ये सब कर रही थी, बहुत अच्छे तरीके से कर रही थी। धीरे धीरे एक अच्छी चीज़ ये हुई कि ये बड़ी अच्छी ऑब्जर्वर हो गई। लोगों में या अपने परिवार वालों में कमियाँ देखने की बजाय अब इन्हें अपने अंदर भी कमियाँ दिखनी शुरू हो गई। अभी रिसेंटली इनके साथ एक सेशन हुआ है, तो इन्होंने कहा कि मुझे मेरे अंदर के भी फॉल्ट्स दिख रहे हैं मैम, अब मेरे अंदर जो गलत चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं, मैं इन सब चीज़ों को रिलीज़ करूँगी, मैं अपने अंदर परिवर्तन करूँगी। मैं दूसरों को ब्लेम करने की बजाय मेरे अंदर जो गलत चीज़ें हैं इनको मैं एक एक करके सब हटाऊँगी, मैं अपने आप में बदलाव करूँगी। तो ये एक अच्छी चीज़ अभी देखने को मिली रिसेंटली जब इनसे बात हुई। दूसरी चीज़ दोस्तों, इस बात को समझने के लिए कि वर्क प्लेस पे इतना दुख क्यों मिल रहा है, वर्क प्लेस से इतनी मानसिक पीड़ा क्यों मिल रही है, क्या कारण है, इस बात के रूट कॉज में जाने के लिए, इस बात की जड़ रीज़न को समझने के लिए इनकी past life regression किया था। ये जानने के लिए, ये समझने के लिए कि क्या क्या ऐसा कर्म किया है, क्या ऐसा कार्य हुआ है जिसकी वजह से जो है इस लाइफ में, कर्म क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में इस तरीके से अपमानित होना पड़ रहा है, दुख मिल रहा है, पीड़ा मिल रही है, मानसिक लेवल पे व्यक्ति टूट रहा है, रो रहा है। क्यों वर्क प्लेस पे इनको ऐसे ही लोग मिल रहे हैं जिनकी वजह से इनको दुख मिल रहा है, महसूस हो रहा है। तो इस चीज़ के रूट कॉज में जाने के लिए, इसके पीछे के कर्म को समझने के लिए कि क्या ऐसा हुआ है कि जो स्पेशली वर्क प्लेस से सबसे ज़्यादा दुख मिल रहा है, इसके लिए जो एक past life regression इनका किया था और उसमें इन्होंने क्या देखा, इन्होंने देखा कि इन्हें दिखाई दिया, पहले तो इन्हें बहुत सारे ऐसे घोड़े से दिखाई दिए कि जैसे घोड़े दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, धूल मिट्टी उड़ रही है और एक बैटल जैसे कुछ युद्ध सा चल रहा है। और वहाँ पे इन्हें जो है ना एक राजा दिखा जो कि इन्हें ऐसा महसूस हुआ कि ये मैं ही हूँ, ये मैं ही हूँ। मतलब इस लाइफ में तो ये फीमेल है, लेकिन वहाँ पे वो जो युद्ध की सी स्थिति इनको दिखी और उस युद्ध में जो एक राजा सा इन्हें दिखा, वो इन्हें ऐसा लग रहा था बहुत स्ट्रांगली कि ये पर्सन मैं ही हूँ। मतलब वो राजा ये ही है, ये ये इनको महसूस हो रहा था। तो इन्होंने देखा कि वो राजा जो है युद्ध में है, लड़ रहा है। और उसके बाद इन्होंने जो और आगे के सीन देखे वो उसमें ये था कि ये राजा ना बहुत रूड था, He was very rude kind of person और जो भी इसके नीचे लोग काम करते थे, ये उनके साथ काफ़ी बिहेवियर उसका मतलब सही नहीं था। He was very rude and अपमानित करना, क्रूर टाइप का था एकदम। और इनको खुद को उस राजा का वो जो बिहेवियर था वो बहुत ख़राब लग रहा था, बहुत बुरा महसूस हो रहा था। इनको एक तरफ तो ये महसूस हो रहा है कि ये मैं ही हूँ, और फिर उसका वो जो बिहेवियर वो देख रही थी उसको देख के उनको बहुत गंदा लग रहा था कि ये अगर मैं हूँ तो ये मैं क्या कर रही हूँ, जो मेरे मतलब नीचे काम कर रहे हैं लोग मेरे अंडर, मैं उनके साथ कितना बुरा व्यवहार कर रही हूँ या मैं कितना रूड हूँ और वो लोग कितने दुखी और परेशान हैं। ये सारी चीज़ें जब इन्होंने देखी तो समझ आ, समझ आया कि जब ये अथॉरिटी पोजीशन में थी, ये एक राजा थी, तब इनके अंडर जो लोग थे उनको इन्होंने बड़ा दुख दिया है, बड़ी पीड़ा दी है, बड़ा व्यवहार बुरा रहा है अपने नीचे काम करने वाले लोगों के साथ। रूड रही हैं, अपमानित किया है, दुख दिया है, मानसिक पीड़ा दी है। और वही लौट के इस लाइफ में, इस फॉर्म में आया है कि जब ये सरकारी नौकरी में है तो वर्क प्लेस में जो भी वर्क कलीग्स हैं वहाँ से जो है इनको कुछ अजीब सा वियर्ड सा बिहेवियर जो है बहुत बार एक्सपीरियंस करने को मिला है। इन्होंने अपनी पोस्टिंग कहीं और कराई, लेकिन वहाँ पे भी इनको जो है ऐसा ही व्यवहार लोगों का रिसीव हुआ। इनको लग रहा है कि कोई इनका मजाक उड़ा रहा है, कोई इन पे हंस रहा है, कोई इन्हें सुना रहा है, कोई इन्हें अपमानित कर रहा है। और मानसिक लेवल पे जो है ये बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रेस। बट इस, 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 इस चीज़ के reason को देखा past life में जाके कि जो दिया था वही मिल रहा है। तो यहाँ से इस past life regression से इनको काफ़ी क्लैरिटी मिली कि ये जो सब कुछ उन्हें रिसीव हो रहा है वर्क प्लेस पे, इसका कारण क्या है, वो सब इन्होंने, इन्होंने देखा। दूसरी चीज़ दोस्तों, मैंने इनका Astrology चार्ट भी देखा। इनको परेशानी आ रही है टेंथ हाउस में। टेंथ हाउस कुंडली में जो है हॉरोस्कोप में करियर का स्थान है, है ना, कर्म स्थान है ये। यहाँ से जॉब, प्रोफेशन, इन सब चीज़ों को देखा जाता है। तो सूर्य या चंद्रमा जब यहाँ पर होते हैं तो पर्सन की, की जॉब अच्छी रहती है। सूर्य या चंद्रमा अगर टेंथ हाउस में है, व्यक्ति की जो है नौकरी अच्छी रहती है। इनका भी चंद्रमा जो है वहाँ पे है। अब सूर्य और चंद्रमा दोनों अथॉरिटी प्लैनेट्स हैं, तो लोगों की ज़्यादातर अगर प्राइवेट जॉब है तो वो भी अच्छी होगी, नहीं तो कई बार सरकारी नौकरी भी लग जाती है। तो चंद्रमा इनके टेंथ हाउस में, लेकिन नीच का, वृश्चिक राशि का चंद्रमा मतलब मून इन स्कॉर्पियो। अभी मून स्कॉर्पियो में नीच हो जाता है। मून किसका कारक है? मून हमारे मन का कारक है।
और वृश्चिक राशि में जाके ये नीच का हो जाता है, मानसिक शांति भंग हो जाती है, स्ट्रेस, डर, वहम, यही सब चलता रहता है, मानसिक पीड़ा बहुत रहती है। अब ऐसे ही तो नहीं इनके टेंथ हाउस में नीच का चंद्रमा आ गया, कुछ ना कुछ इन्होंने किया हुआ था और वही इनको जो है रिटर्न में इस लाइफ में जो है मिल रहा था और उसी की वजह से जो है इनको बहुत ज़्यादा मानसिक पीड़ा हो रही थी। लेकिन past life regression के माध्यम से जो है इन्होंने देखा वो जो गलत बिहेवियर, वो जो मानसिक शांति इन्होंने दूसरों की भंग की थी अथॉरिटी के रूप में, वो सब चीज़ें जब इन्होंने देखी तो इन्हें समझ आया कि ये जो मानसिक पीड़ा मुझे मिल रही है, ये जो दुख मुझे मिल रहा है, इसका क्या कारण है। Past life regression से भी ये चीज़ इन्हें दिख गई और इनके हॉरोस्कोप में भी ये चीज़ साफ-साफ दिख रही थी, debilitated moon in tenth house. तो काफ़ी क्लैरिटी इन्हें मिली past life regression से और Astrology के माध्यम से भी इन्हें समझ आया कि जो दुख इन्हें मिल रहा है उसका क्या कारण है। काफ़ी क्लैरिटी इन्हें मिली। सोल लेवल पे अंतरात्मा से इन्होंने जो है ईश्वर से माफ़ी मांगी अपने बुरे व्यवहार और अपने बुरे कर्म के लिए, अंतरात्मा से, अंदर से उन लोगों से भी माफ़ी मांगी जिनको इन्होंने दुख दिया था, मानसिक पीड़ा, कष्ट पहुंचाया था, उनकी आत्माओं से भी, उन लोगों से भी जो है इन्होंने माफ़ी मांगी। और इन्हें बहुत अच्छे तरीके से समझ आया कि ऐसे ही दुख नहीं मिल रहा है कार्यस्थल में, ऐसे ही अपमानित नहीं होना पड़ रहा है, ऐसे ही चाहे ये जगह भी बदल रहे हैं, ट्रांसफ़र भी ले रहे हैं, पर वहाँ पे भी जो है Mansik kasht, पीड़ाएं मिल रही हैं ऑफिस कलीग्स की वजह से। ये सब ऐसे ही नहीं हो रहा है, ये बुरा कर्म जो है वो अटैक कर रहा है। तो इन्हें तो समझ आ गया, इन्हें तो काफ़ी क्लैरिटी मिली और भगवान इन्हें रास्ते भी दे रहे हैं। तो दोस्तों ये थी एक और इम्पॉर्टेंट स्टोरी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। And that's it. Thank you so much. God bless you all. Bye bye.